क्या आपके शॉर्ट्स भी 48 घंटे में और 24 घंटे में आपको दो या तीन व्यू देते हैं? आपके जो शॉर्ट्स होते हैं वो शॉर्ट फीड में नहीं जाते, आपके जो शॉर्ट्स होते हैं वो वेल ऑप्टिमाइज नहीं हो पा रहे, आपके जो शॉर्ट्स हैं उस पर एंगेजमेंट नहीं आ रही, आपके जो शॉर्ट्स हैं उस पर लाइक डिसलाइक नहीं आ रहा, आपके जो शॉर्ट्स हैं वो ब्राउज फीचर में नहीं जा रहे। ये इसलिए नहीं जा रहे क्योंकि आपको YouTube शॉर्ट्स के एल्गोरिथम के बारे में जानकारी नहीं है। YouTube पर लोग बताते हैं व्यूज़ कैसे लेकर आए, YouTube पर लोग बताते हैं SEO की सेटिंग कैसे करें। मैं भी बताता हूँ आपको, ऐसा नहीं है कि मैं अपने लिए नहीं कह रहा, लेकिन जो सही बात है, जब तक आप एल्गोरिथम को नहीं समझेंगे और एल्गोरिथम को जानकर उसके अकॉर्डिंग वर्क नहीं करेंगे, तब तक आपका जो शॉर्ट्स का चैनल है या आपके जो शॉर्ट्स हैं वो उस तरह से वर्क नहीं करेंगे। तो आज आपको तीन ऐसे एल्गोरिथम के रूल बताऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और धीरे-धीरे आगे चलकर मैं आपको एल्गोरिथम के बारे में और भी कुछ बताता रहूँगा। लेकिन क्योंकि शुरुआत कर रहे हैं हम एल्गोरिथम के इस सीरीज़ की, तो हम ये मान सकते हैं कि जो तीन चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं हूं अभिषेक, आप देख रहे हैं technicalbhatnagar YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे तीन ऐसे गोल्डन रूल के बारे में, जिसमें से लास्ट के जो दो हैं ना वो इतने इंपॉर्टेंट हैं, उसको अगर आपने समझ लिया तो बहुत ज़बरदस्त आपको बूम देखने को मिलेगा और आपको चैनल जो है आपका शॉर्ट्स का वो बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पर ग्रो करेगा। तो पहली बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जो पहला है वो है टाइटल। देखिए मैं बहुत सारे चैनल्स यहाँ पर देखता हूँ, आप लोग कमेंट करते हैं, आप लोग लिखते हैं कि हमारा चैनल को चेक कर लीजिए। तो मैं जब चेक करता हूँ या instagram पे जो लोग मुझसे जुड़ते हैं तो मैं देखता हूँ यार शॉर्ट के चैनल पे शॉर्ट की वीडियोस पे इतने लंबे लंबे आपने टैग लगा रखे हैं, इतने लंबे लंबे आपने टाइटल लिख रखे हैं। ध्यान रखिए, शॉर्ट का मतलब है शॉर्ट। आपको हमेशा अपने शॉर्ट के टाइटल को शॉर्ट रखना है, ज़्यादा लंबा नहीं करना है। इस बात को ध्यान में रखिए कि आपको जो व्यूज़ आ रहे हैं वो शॉर्ट फीड से आ रहे हैं, और अगर आप बहुत ज़्यादा लिख देंगे तो वो जो टाइटल आप लिख रहे हैं, जो समय आप उसमें बर्बाद कर रहे हैं, उसमें एक तो आप हैशटैग कम लगा पाएंगे, क्योंकि बेसिकली शॉर्ट का हैशटैग आपने लगाना है, साथ-साथ आपका जो हैशटैग है, जो आपका मेन कैटेगरी का हैशटैग है, वो आपको लगाना है। अगर आप चाहते हैं कि टाइटल कैसे लिखें, मैं उसके ऊपर भी आपको वीडियो दे सकता हूँ, बस आप कमेंट में मेरे को यस और नो करके बताइएगा। तो यहाँ पर यह बात आती है कि जो टाइटल आप लिख रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटा होना चाहिए। और दूसरी चीज़ आती है वो अगेन बहुत इंपॉर्टेंट आती है, जो कि मैं मानता हूँ कि सबसे बड़ी चीज़ है। देखिए शॉर्ट की जो क्वालिटी है, चाहे वो वीडियो, वीडियो की है चाहे वो ऑडियो की है, वो एक नंबर होनी चाहिए। अगर आप 480p या 720p के वीडियोस को क्रिएट करते हैं, उस केस में आप देखेंगे कि हो सकता है कि शॉर्ट आपको 5000, 2000, 1500 कुछ व्यूज़ देखे जाए, लेकिन वो यहाँ पर पट हो जाएगा, क्योंकि आज की डेट में लोग हाई क्वालिटी की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। तो YouTube शॉर्ट की जो एल्गोरिथम है वो इस चीज़ को परसिस्ट करती है या इस चीज़ को बताती है कि अगर आप शॉर्ट क्रिएट कर रहे हैं तो उसमें ऑडियो और वीडियो की क्वालिटी एक नंबर होनी चाहिए।
तो अगर आप एचडी में वीडियो क्रिएट नहीं करेंगे और उसे अपलोड नहीं करेंगे, अच्छा आप में से कई सारे लोग शॉर्ट के कैमरे से बनाते हैं, मत बनाइए। आप अपने मोबाइल के प्रो मोड में जाइए, वहाँ पर सेटिंग्स करिए अपनी जो आपकी लाइटिंग है, आप रॉड में वीडियो बना रहे हैं, आप डिफ्यूज़र में बना रहे हैं, किसी में भी बना रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग सेटिंग करिए, अपने चेहरे पर प्रॉपर लाइट लेकर आइए अगर आप फेस कैम की वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं। अच्छा, अगर आप फैक्ट्स की वीडियोस बनाते हैं तो जहाँ से भी आप डाउनलोड करते हैं, चाहे वो पिक्सल है चाहे कोई सा भी है, तो वहाँ से आप एचडी की ही वीडियो वहाँ पर डाउनलोड करें। आप दिन में चाहे एक शॉर्ट बनाएं, लेकिन उसकी क्वालिटी ज़बरदस्त होनी चाहिए। तो एल्गोरिथम का जो सेकंड पार्ट है वो यही है कि आपकी वीडियो और ऑडियो की क्वालिटी ज़बरदस्त होनी चाहिए, तभी YouTube उसे आगे प्रमोट करता है। तो आपने दो चीज़ें जान ली, अब बात करते हैं तीसरी चीज़ के बारे में। देखिए, तीसरी चीज़ आपको आपके एनालिटिक्स से पता चलती है और वो है आपके शॉर्ट की टाइमिंग। देखिए, आप एक मिनट का शॉर्ट बना रहे हैं, यानी कि फिफ्टी, फिफ्टी नाइन सेकंड का शॉर्ट अगर आप बना रहे हैं तो आपको ये देखना पड़ेगा कि 59 सेकंड के अंदर आपका जो शॉर्ट क्रिएट कर रहे हैं, आपने जो पाँच या छः शॉर्ट आपने क्रिएट करे हैं, उसमें आपके शॉर्ट में अगर आप एक ही कैटेगरी में वर्क करते हैं, जैसे आप टेक की कैटेगरी में, कैटेगरी में वर्क करते हैं, तो आपकी जो व्यूअर है, जो भी आपको व्यूअर देख रहा है, वो आपके शॉर्ट पर कितनी देर तक रुक रहा है। अगर आपके शॉर्ट आपने मान लीजिए 59 सेकंड का बनाया था, उसमें अगर 40 सेकंड तक वो रुक रहा है, तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप अपने शॉर्ट को 59 से लेकर 50 के आसपास लेकर आए, मतलब 50 सेकंड तक उसे बनाएं, क्योंकि आपके जो बाकी के 19 सेकंड हैं वो आप बर्बाद कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये एल्गोरिथम ये कहती है कि आपकी जो ऑडियंस टेंशन है, यानी कि आपकी जो वीडियो है शॉर्ट की, उसमें लोग कितनी देर तक रुकते हैं, आपको उसको ध्यान में रखते हुए ही अपनी वीडियो को वहाँ पर क्रिएट करना चाहिए। अगर आपकी 40 सेकंड की वीडियो में कोई 20 सेकंड रुकता है या 22 सेकंड रुकता है, तो आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप अपनी वीडियो को 30 सेकंड तक ही बनाएं। अब इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे ये फ़ायदा होगा कि जब YouTube के एल्गोरिथम को ये पता लगेगा कि इस बंदे की 30 सेकंड की वीडियो पर कोई 25 सेकंड तक रुकता है या 22 सेकंड तक रुकता है, तो वो ऑडियंस रिटेंशन बहुत हाई है। इसका मतलब ये है कि लोग इसकी वीडियो को पसंद करते हैं, और जब वो पसंद करते हैं, देखिए सीधी सी बात है, 30 सेकंड की वीडियो होगी तो लोग पूरा देखने की कोशिश करेंगे। जब पूरा देखने की कोशिश करेंगे तो आपकी ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगी। जब ऑडियंस रिटेंशन बढ़ेगी तो आपकी लाइक, डिसलाइक और सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे। तो इससे YouTube की एल्गोरिथम इस चीज़ को अंडरस्टैंड करती है और आपके जो रीच है उसको यहाँ पर एक्सटेंड करती है। तो तीन चीज़ें मैंने आपको बताई, टाइटल शॉर्ट रखिए, क्वालिटी अच्छी रखिए और अपनी जो टाइमिंग है शॉर्ट की वो अकॉर्डिंग टू योर व्यूअर्स रखिए। यह नहीं है कि आपने सोच लिया कि मैं तो एक मिनट का ही बनाऊंगा क्योंकि YouTube कहता है, नहीं, आप अपने व्यूअर्स के हिसाब से चलिए, आप अपने व्यूअर्स की देखिए कि आपके व्यूअर्स कितने सेकंड की वीडियो आपकी देखते हैं। तो ये तीन मैंने आपको आज एल्गोरिथम के बारे में बताया जो 2023 का करंट ट्रेंड है। आगे कुछ चेंजेस होते रहेंगे, मैं आपको बताता रहूँगा। वीडियो आपको कैसी लगी मेरे को ज़रूर बताइएगा कमेंट करके, और यूं ही हमारे साथ बने रहिए।